दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को हॉट स्टार पर आने वाला सीरियल डियर इश्क के कास्ट के पर डे सैलरी के बारे में बताने वाला हूं। सो अगर आप जानना चाहते हैं तो आप हमारे वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर एक ज्योति मुखर्जी, जो कि सीरियल में शर्मिला की किरदार निभा रही है और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतीस हजार रुपये लेती है। नंबर दो कुणाल वर्मा, जो कि सीरियल में रिजवान के किरदार निभा रहे हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का चालीस हजार रुपये लेते हैं। नंबर तीन किश्वर मर्चेंट, जो कि सीरियल में माया की किरदार निभा रही है और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का साठ हजार रुपये लेती है। नंबर चार पुनीत तेजवानी, जो कि सीरियल में पीटर के किरदार निभा रहे हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का बीस हजार रुपये लेते हैं। नंबर पाँच पुनीत कपूर, जो कि सीरियल में शौभिक के किरदार निभा रहे हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का बत्तीस हजार रुपये लेते हैं। नंबर छह नियति फटनानी, जो कि सीरियल में अस्मिता की किरदार निभा रही है और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पचपन हजार रुपये लेती है। नंबर सात सुगंध डिंडाव, जो कि सीरियल में बानी की किरदार निभा रही है और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पच्चीस हजार रुपये लेती है। नंबर आठ संजीव सेठ, जो कि सीरियल में रमन के किरदार निभा रहे हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का बत्तीस हजार रुपये लेते हैं। नंबर नौ तन्या निशा शर्मा, जो कि सीरियल में शालिनी की किरदार निभा रही है और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतीस हजार रुपये लेती है। नंबर दस बीना बनर्जी, जो कि सीरियल में चारुलता की किरदार निभा रही है और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का अड़तीस हजार रुपये लेती है। नंबर ग्यारह सहमान आजिम, जो कि सीरियल में अभिमन्यु के किरदार निभा रहे हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का सत्तर हजार रुपये लेते हैं। नंबर बारह रोमा बाली, जो कि सीरियल में नीता की किरदार निभा रही है और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का बत्तीस हजार रुपये लेती है। नंबर तेरह कावेरी घोष, जो कि सीरियल में बिंदु की किरदार निभा रही है और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पच्चीस हजार रुपये लेती है। नंबर चौदह सांबिक अब्बास, जो कि सीरियल में बिजोय के किरदार निभा रहे हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का बीस हजार रुपये लेते हैं। नंबर पंद्रह संदीप सोनी, जो कि सीरियल में नन्नू का किरदार निभा रहे हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का बाईस हजार रुपये लेते हैं। तो दोस्तों, अब आप सभी को क्या कहना है और आप सबको इन सब के पर डे सैलरी के बारे में जानकर कैसा लगा, आप सब अपना राय हमें comment बॉक्स में comment करके जरूर दीजिएगा। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए आप हमारे YouTube channel official Ramesh को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.